हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि google pay में आप अपना upi pin kaise set कर सकते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और ये देखिए, मेरे google pay में 4 बैंक ऐड हैं। मैं यहाँ पर HDFC bank का अपना upi pin set करूँगा। ये सभी बैंक का upi pin ऐसे ही सेट होता है जैसे कि मैं आपको बताऊंगा। और अगर आपका पहले से नहीं सेट तो आपको सेट upi pin का ऑप्शन आएगा। ये मैं भूल गया था, इसलिए मैं फॉरगॉट upi pin कर रहा हूँ। और ये इसके बाद आपके सामने ये ऐसा पेज आ जाएगा। यहाँ पर आप अपने ATM card के लास्ट 6 डिजिट डाल दीजिए, डेबिट कार्ड के, ATM card के। और ये नीचे वैलिड अप टू वाली डेट डाल दीजिए, यानी कि एक्सपायरी डेट ATM card की। और उसके बाद ये जो एरो का निशान बना हुआ है, तीर का निशान, इस पर क्लिक कर दीजिए। और इसके बाद आपको आपके मोबाइल पर एक OTP आएगी, या तो वो अपने आप ही एंटर हो जाएगी या आप मैसेज में से देखकर वो OTP enter कर देना। उसके बाद ये सही के निशान पर आप क्लिक कर देना। और किसी किसी को ये ATM pin का भी ऑप्शन आता है, आप यहाँ पर अपना ATM pin डाल देना अगर आपको ये ATM pin का ऑप्शन आए तो। और नहीं तो किसी को सीधा ही upi pin का ऑप्शन आ जाता है upi pin set करने का। आप यहाँ पर अपना कोई भी upi pin set कर लीजिए। किसी किसी बैंक में तो ये 4 अंकों का upi pin बनता है और किसी किसी बैंक में 6 अंकों का। जो भी आप अपना upi pin set करना चाहते हैं सेट कर लीजिए। उसके बाद ये कन्फर्म upi pin में वही upi pin डालकर ये सही के निशान पर क्लिक कर दीजिए। ये आपका upi pin set हो जाएगा। इस तरह से आप google pay में आप अपना upi pin set कर सकते हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए।